assalamualaikum आज का हमारा टॉपिक ए सब्दल स् perpendicular मेरे निर्विस सिस्ट्म का महां राधा इंट्रेक्शन लेंगे मैं yön nevrs s expressive इंट्रेक्शन में जो है इस टॉपिक को समराइज कर दिया है तो उसके पॉइंट्ट्स हैं वो मैं आपको नियर कर देता हूं तो सबसे पहला पॉइंट है हमारा यहां पर नवर सिस्टम जो है वो चीफ कंट्रोलिंग और कोडिनेटिंग सिस्टम ऑफ दा बॉड़ी है यह सिंपल पॉइंट है इसको में आगे जाके आपको उसमें एक्जेंपल में समराइज कर दूँगा उसके एर पॉइंट है जो हमारे बॉड़ी में होने वाली हर अक्टिविटी को रेगोलेट करता है बहले वो व्लिंट रहो वलिंट्री हो इर इन वॉलिंट्री हो voluntary कहते हैं भले वो हम अपनी मर्जी से कर रहे हूं और involuntary वो होती है जो हमारी will में ना हो जो हमारी control में ना हो just simply हम इसको यूं कह सकते हैं कि voluntary वो जो हमारे control में हो involuntary वो जो हमारे control में ना हो भले वो चीज वो एक्टिविटी हमारे कंट्रोल में हो या ना हो इनर्वस सिस्टम उस चीज को regulate करता है अब नर्वस सिस्टम जो है वो functioning जो होती है नर्वस सिस्टम की वो तकरीबन इन तीन प्रापर्टीज भी बेस करती है पूरा नवव सिस्टम इन तीन चीजों पर चलता है सबसे पहले उसमें आ जाती है हमारी सेंसिटिविटी सेंसिटिविटी क्या होती है सेंसिटिविटी को हम यह कह सकते हैं कि जिस्ट लाइक जो भी इंपल्स हो इंपल्स कहलें आप कोई भी external environment या internal environment हमारी body के अंदर या हमारी body के बाहर कोई चीज change हो और body उसको यू कहलें कि body उसको response करें मतलब कि वो हो गया हमारे stimulus अब आप उसको यू ले लें कि आपको वो जो feel हुआ आपके body के internal environment या external environment चेंज होना वो जो है आपकी sensitivity है इसके बाद nervous system में कैसे function कर रहा है बोगाता हूं from sensitivity के बाद हमारी होगई हिट हुआ आपको हैमर हिट हुआ यह आपको सेंस हुआ सेंस होने के बाद यहां से आपका सिगनल जो है वो गया आपके ब्रेन के पास आपके ब्रेन के पास गया तो यह जो हुआ यह सारा हुआ हमारी कंडेक्टिविटी के अंदर फिर हमारे ब्रेन के अंदर हमारे ब्रेन के tendon पे जो है यहां पर hammer ने hit किया, यह हो गई sensitivity stimulus आया, यह हमारा signal जो है वो brain की तरफ गया, यह conductivity हुई, conductivity के बास जो brain हमारा response generate करेगा, वो response हमारा दुबारा यहां पर आएगा और हमारी knee जो है वो extend हो गी, तो यह हमारी हो गई sensitivity, यह हो गई हमारी conductivity और यह हो गई हमारी responsiveness of the nervous system तो basically पूरा nervous system जो है वो इन तीन चीजों पे मिलके चलता है sensitivity, conductivity and responsiveness of the nervous system और जो मैंने आपको पहले point बोला था कि nervous system जो है वो हमारा chief controlling है coordinating system of the body है वो इसी तरह से है कि हमारी हर होने वाली activity भले वो voluntary हो या involuntary हो उनको जो regulate कर रहा है मलब कि जो हमारी voluntary है और जो हमारी involuntary है इन दोनों को जो regulate कर रहा है वो हमारा nervous system है ठीक है उसके बाद जो है इसके और जो आगे हम point देखें all these functions of nervous system held on electricity wires called nerves अब क्या होता है कि यह जो पूरा nervous system function कर रहा है वो एक क्यों कहलें कि आपकी electricity wires की तरह है उन wires का जो है वो special name है और उनका नाम जो है वो है nerves यह जो है आप यह कहलें कि आपकी प्रोटो प्लाजमिक extensions होती है जो आपके impulses को conduct करती है और nerve fiber to nerve fiber जो है वो travel कर वाती है उस impulse को ठीक है अब यह nerves हो गए अब nerves भी जो है वो दो तरह की होती है एक होती है sensory और एक होती है motor ठीक है अब वो nerves sensory भी हो सकती है motor भी हो सकती है अब यह nerves जो है मिलके दो pathways बनाती है जिसके उपर ये तीनों चीज़ें जो हैं वो यूं कहलें के काम कर रही होती है अपना अब ये nerves मिलके दो pathways बनाती है एक होता है efferent और एक होता है efferent efferent pathway क्या होता है ये आपका sensory pathway होता है अब इसको मैं डायग्राम में समझाता हूं आपको और efferent pathway होता है हमारा motor pathway efferent pathway क्या करता है वो आपके impulse को लेके जाता है आपके periphery to the control center मतलब के brain की तरफ मतलब के जहां पर आपको feel हुआ sensitivity आपको आई वहां से लेके आपके brain center मतलब के control center तक लेके जाता है जो आपका brain है और efferent pathway क्या करता है वो motor pathway है वो आपके control center मतलब brain से travel करवाता है response को to the effector or the periphery उसके अंदर क्या क्या आ जाते है हमारे muscle आ जाते हैं for suppose यहां पर आप यहां पर आप लें और सबोज यह आपकी नी है यह आपकी नी ठीक है और यह हैमर ठीक है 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 मर ने strike किया इंपल्स इंपल्स आया sensitivity हुई अब यह जो है यहां पर है हमारा ब्रेन यहां पर है हमारा ब्रेन इंपल्स आया इंपल्स ने आ ऐल्लकाआर और यहां से एक नर्व टू नर्व पू नर्व आफ डिर्व तू शिग्नल गया और ब्रेन में इसकी कन्डेक्टिविटी हुई इसारी और तो ब्रेन ने रिस्पॉंस जनरेट किया अब ब्रें रिस्पॉंस यहां से लेके यहां तक जो था वो था सारा एफरेंट पाथवे ठीक है अब यहां से यह जो पाथवे आया रिस्पॉंस वाला जो मोटर वाला आया जो मोटर पाथवे जो मोटर जो अपना function परफॉंग करवाएगा महां पर अब क्या होगा यह हो गया हमार मोटर पाथवे मतलब एकस्टेंड कर वाया तो इंपल्स आया उसने पातवे बनाया अफ्रेंड पातवे सेंसरी वे व्रेंस ने किया मोटर पातवे मोटर असने मोटर मुढ़े मौक्टर एक्टिविटी करे वानी थी उसने मोटर पातवे जिसके पूर किया इंठाग क impacto कि यह वह पात्वें से नर्वा सिस्टम के वो मैं अपनी अगली वीडियो में बताता हूं थैंक यू